Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे volcanoes एंड volcanic landforms के बारे में। अब देखो, volcanoes एंड volcanic landform क्यों पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले ये जानो। एक बात बताता हूं मैं आपको, दुनिया में कुछ भी यूं ही एग्जिस्ट नहीं करता है, हर चीज की एक सिग्निफिकेंस होती है, वो कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। जैसे आप भी हो तो आप भी कहीं ना कहीं किसी पर्पस से आए हो ना इस दुनिया में, कुछ करना है अपने को, ठीक है। अब टॉपिक पे अगर आते हैं तो वैसे ही आपकी बुक में जितने भी टॉपिक्स दिए रहते हैं वो भी यूं ही एग्जिस्ट नहीं करते हैं, वो कहीं ना कहीं जुड़े हुए रहते हैं। अब ये टॉपिक अगर आप जैसे देखोगे तो ये चैप्टर से कैसे जुड़ा हुआ है, सोचो जरा दो मिनट के लिए। सारे टॉपिक्स आपस में कनेक्टेड रहते हैं और जब आप थीम डेवलप कर लेते हो, कनेक्टिविटी डेवलप कर लेते हो ना, तो पढ़ना बहुत आसान हो जाता है, मजा आता है, चीजों को रिलेट कर पाते हैं हम, ठीक है। तो देखो ये टॉपिक कैसे कनेक्टेड है। हमने चैप्टर पढ़ा interior of the earth, starting करिए। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि आपको इंटीरियर के बारे में, आप इंटीरियर में जा नहीं सकते हो, आपको इंटीरियर के बारे में पता चलता है कुछ एस्टिमेट से, कुछ ऑब्जर्वेशन से, ठीक है। कुछ डायरेक्ट सोर्सेज होते हैं, कुछ इनडायरेक्ट सोर्सेज होते हैं, ठीक है। तो कुछ डायरेक्ट सोर्सेज होंगे और कुछ इनडायरेक्ट सोर्सेज होंगे। तो अब क्या होता है कि आपने इनडायरेक्ट सोर्सेज में जैसे एक सोर्स क्या था हमारा, सिस्मिक वेव्स, ठीक है। सिस्मिक वेव्स जो थी, तो एक हमारा ये सोर्स था। अब सिस्मिक वेव्स में आपने अर्थक्वेक, अर्थक्वेक के टाइप, अर्थक्वेक कैसे आते हैं, प्रोपगेशन वेव्स का, ये वो दुनिया भर की कहानी पढ़ ली, ठीक है। अब अगर हम डायरेक्ट सोर्स की बात करें तो क्या क्या थे, तो जैसे माइनिंग हो गया, सरफेस रॉक्स हो गई और volcanoes हो गए, ठीक है। तो volcanoes जो हैं, volcanoes और वॉल्केनिक लैंडफॉर्म, मतलब वॉल्केनो जो है, वॉल्केनो के बाद में जो वॉल्केनिक इरप्शन के बाद में जो लैंडफॉर्म बनती है, वो किसका पार्ट हो गए, वो एक तरह से पार्ट हो गए अर्थ के इंटीरियर का, जो आपको अर्थ के इंटीरियर के बारे में बताते हैं, और वो डायरेक्ट सोर्स है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, अब इस पार्ट को पढ़ेंगे चैप्टर के। कनेक्ट कर लिया ना, कनेक्ट कर लिया, अब समझ आएगा, मजा आएगा, ठीक है। तो देखो टॉपिक क्या है। अब टॉपिक बड़ा मजेदार है, volcanoes एंड volcanic landform. फिर नेक्स्ट वीडियो में हम volcanoes के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम वॉल्केनिक लैंडफॉर्म के बारे में पढ़ेंगे। तो ये आपको एक तरह से इंट्रोडक्शन है, ठीक। volcanoes क्या है, तो अब आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा, फोटो देखी होगी, जीआईएफ देखे होंगे, बहुत सारे बच्चों ने तो साइंस एक्सपेरिमेंट, मतलब साइंस एग्जीबिशन लगता है ना स्कूल में, तो मैं अपने टाइम पीरियड की बात बताता हूं। एक क्लास में बताया गया, अनाउंसमेंट किया गया कि आपको क्या करना है, साइंस एग्जीबिशन में मॉडल बनाना है। अब क्या मॉडल बनाया साइंस एग्जीबिशन में, तो आधी क्लास वॉल्केनो बनाती थी, करना कुछ नहीं रहता था, इनो का पैकेट फाड़ो, डालो बॉटल के अंदर, वो इरप्ट कर जाएगा, ये वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि वॉल्केनो और आपका संबंध जो है तो बहुत पुराने समय से है, आपने देखा होगा वॉल्केनो, ठीक है। फिर भी डेफिनेशन पे आते हैं। तो a volcano is a place, a volcano is a place where gases, ashes और मॉल्टन रॉक मटेरियल, ठीक है, that is lava, escapes to the ground, ठीक है। वॉल्केनो क्या है, एक, एक जगह हो गई, एक कह सकते हैं कि जहां से क्या हो रहा है, जहां पे अर्थ के अंदर से एक तरह से गैसेस, एशेस या फिर मॉल्टन रॉक मटेरियल जिसे लावा कहते हैं, that escapes out of the ground, ये वॉल्केनो होता है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो गैस क्या कहते हैं, ऐश निकल रही है बहुत ज्यादा वॉल्केनो से, ठीक है, ये वॉल्केनो हो गया, क्लियर है। अब वॉल्केनो भी बहुत सारे अलग-अलग तरह के होते हैं, जो टाइप्स है तो वो आप नेक्स्ट वीडियो में volcanoes में पढ़ोगे कि कौन-कौन से टाइप के होते हैं डिपेंडिंग ऑन their size, लेकिन उनके कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर कह सकते हैं उनके नेचर के हिसाब से कुछ एक्टिव वॉल्केनो होते हैं। एक्टिव वॉल्केनो क्या होते हैं, जो कंटिन्यूसली इरप्ट कर रहे हो, ठीक है, जिसमें से बाहर क्या हो रहा होगा, मैग्मा अंदर से निकल के आ रहा है और वो फ्लो करते जा रहा है लावा के फॉर्म में, तो कुछ एक्टिव वॉल्केनो होते हैं। कुछ डॉर्मेंट वॉल्केनो होते हैं। डॉर्मेंट वॉल्केनो क्या होता है पता है? डॉर्मेंट वॉल्केनो मतलब ये डोरेमोन के जैसे जो नाम है, ये डॉर्मेंट वॉल्केनो ये बताते हैं कि वो वॉल्केनो जो एक समय पे एक्टिव थे, उन्होंने इरप्शन कर दिया, ठीक है, वो पूरा इरप्ट हो गए। अब इरप्ट होने के बाद अब क्या है, ठंडे बैठे हैं वो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आगे इरप्ट नहीं होंगे, वो आगे भी इरप्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो जो अभी के लिए ब्रेक पे हैं वो डॉर्मेंट volcanoes हो गए। फिर कुछ volcanoes एक्सटिंक्ट volcanoes भी होते हैं। एक्सटिंक्ट volcanoes मतलब क्या है, जो दस, दस हजार साल पहले इरप्ट हुए हैं, अब इरप्ट होने की उनकी पॉसिबिलिटी कम है, तो वो एक्सटिंक्ट volcanoes होते हैं, ठीक। तो इस तरह से अलग-अलग डिपेंडिंग ऑन their nature, या फिर कह सकते हैं depending on their activity, volcanoes can be classified as active volcano, dormant volcano, ठीक है, एग्जिस्टिंग, एक्सटिंक्ट वॉल्केनो, ये हो सकता है। अब और जो उनका साइज के हिसाब से क्लासिफिकेशन है वो आप आगे पढ़ोगे आने वाले वीडियो में, ठीक, ये चीज होती है। तो अब volcano originates from the interior of the earth. अब ये पॉइंट आप बोलोगे सर ये तो मत ही बढ़ाओ, ठीक है। आपको पता है कि वॉल्केनो कहीं ऐसा आसमान में से गिरता नहीं है ना, वॉल्केनो के अंदर से जो इरप्शन होता है तो इरप्शन अर्थ के इंटीरियर के अंदर से ही निकलता है, और इसी सेंस में वो हमें अर्थ के इंटीरियर की इंफॉर्मेशन भी देता है। तो volcano originates from the interior of the earth, ठीक। अब आपको पता है कि अर्थ का इंटीरियर क्या है, अभी पिछले वीडियो में आपने स्ट्रक्चर पढ़ा बहुत अच्छी तरह से। क्रस्ट है, क्रस्ट के नीचे क्या है, मेंटल है। अब उस मेंटल में क्या है, तो अब मेंटल के अंदर क्या है, the mantle contains a weaker zone called asthenosphere. Mantle में क्या होता है, अपर मेंटल में आप जैसे देखोगे तो एक वीक जोन होता है एस्थेनोस्फीयर, ये भी बताया मैंने पिछले वीडियो में, सारे टॉपिक जुड़े हुए रहते हैं। तो वो एस्थेनोस्फीयर जो है, तो एस्थेनोस्फीयर वीक जोन है और वहीं से मैग्मा जो है वो बाहर की तरफ निकलता है। तो it is from that, it is from this that the molten rock material find their way to the surface, ठीक है। इस रास्ते से क्या होता है, मॉल्टन रॉक मटेरियल जो है तो वो बाहर निकलता है, पिचक करके बाहर आता है, और फिर वो एस्थेनोस्फीयर के रास्ते होते हुए जो वेंट वगैरह रहती है, अभी आप आगे जब स्ट्रक्चर और पढ़ोगे तो समझ में आएगा कि ये जो वॉल्केनो की जो वेंट होती है ना, तो जैसे मैग्मा चैम्बर है तो एस्थेनोस्फीयर के थ्रू ये मैग्मा चैम्बर से निकलती हुई वेंट आती है और फिर यहाँ इरप्शन होता है, तो बहुत सारा मटेरियल निकलता है। जैसे ये ऐश देखने को मिल रही है आपको, ठीक है, ये फ्लो होके आ रहा है, ये क्या है, ये लावा है। अब देखो लावा मैग्मा, लावा मैग्मा बोल रहा हूं मैं, तो ये मैग्मा वर्सेस लावा की डिबेट क्या है, ठीक है, डिफरेंस क्या है दोनों में, दोनों के डिफरेंसेस समझ लो, क्योंकि क्या होता है बहुत लंबे समय तक जब तक हमें मतलब हम गौर नहीं करते उस चीज पे तो हम दोनों को सिनोनिम्स की तरह यूज कर लेते हैं। मैग्मा को लावा बोल देते हैं, लावा को मैग्मा बोल देते हैं, गलत है ये, ठीक है, क्योंकि उनमें डिफरेंस होता है। क्या डिफरेंस होता है, डिफरेंस समझना। जब ये बाहर आप सरफेस पे देख रहे हो कि अंदर से ये आग बहते हुए आ रही है, ठीक है, तो लावा उसे कहेंगे। तो क्या कह सकते हैं आप कि मैग्मा एक तरह से जो मॉल्टन मटेरियल अर्थ के अंदर है उसे मैग्मा कहोगे, और जब वो molten material when it's comes to the surface of the earth, वो मॉल्टन मटेरियल जब सरफेस पे आ जाता है तो सरफेस पे आए बाद उसे लावा कहा जाता है। मैग्मा और लावा ध्यान रहेगा, ठीक है। तो मैग्मा क्या रहता है अर्थ के इंटीरियर में, और जब वो अर्थ के इंटीरियर से बाहर आ जाता है सरफेस पे वो मॉल्टन मटेरियल, तो उसे लावा कहते हैं। ये सिंपल सी चीज हो गई, ठीक। अब और देखो क्या, तो मेंटल जो है, तो मेंटल में वॉल्केनिक इरप्शन होता है, आपको पता है। मतलब मेंटल से मटेरियल आया, वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, और वॉल्केनिक इरप्शन होने के बाद में वो मैग्मा से लावा में कन्वर्ट हो जाता है। ये अभी मैंने आपको कहानी बता दी मैग्मा क्या है, लावा क्या है, ठीक। अब ये जो लावा बाहर निकला है या फिर जो वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है, तो उस वॉल्केनिक इरप्शन में क्या क्या आता है? वॉल्केनिक इरप्शन में क्या निकलेगा अंदर से? कोक वोक थोड़ी निकल के आएगी, जो हम इनो डाल के निकालते थे तो वैसा थोड़ी निकलता है, वो तो मेंटल अंदर से आ रहा है ना, तो अर्थ के इंटीरियर में क्या है उसकी जानकारी हमें जो अंदर से बाहर आ रहा है लावा उससे पता चली जाती है। तो देखो क्या क्या निकलता है। The material that reaches the ground includes lava flows, ठीक है। तो इस तरह से आप देखोगे तो लावा फ्लो करता है ये, ठीक है, ये लावा फ्लो आपको देखने को मिलेगा जब मटेरियल बाहर निकलता है वॉल्केनिक इरप्शन के टाइम पे। लावा फ्लो के बाद में क्या आता है? प्रो पायरोक्लास्टिक डेब्रिस, ठीक है। पायरोक्लास्टिक डेब्रिस क्या होती है? पायरो, पायरोक्लास्टिक मतलब क्या होता है? पायरोक्लास्टिक मतलब जो टूटा फूटा छोटा मोटा, और ये ये शब्द जो स्पेशली Volcanoes के साथ ही जोड़ा जाता है कि वॉल्केनो के अंदर से जो कण निकल के आते हैं, जो कह सकते हैं जो मटेरियल बाहर निकल के आता है, ठीक है, पत्थर की तरह। जैसे आप ये देखोगे कि ये वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था तो ये जो डेब्रीज निकल के आई है, डेब्रीज मतलब क्या है, जो टुकड़े रहते हैं चीजों के, तो वो पायरोक्लास्टिक डेब्रीज जो रहती है वो भी वॉल्केनो से निकलती है। वॉल्केनिक बॉम्ब्स, वॉल्केनिक बॉम्ब्स क्या होता है देखो, तो वॉल्केनो हमेशा जरूरी नहीं कि इस तरह से लावा के फॉर्मेट में ही बाहर निकले, कभी-कभी Volcanoes बॉम्ब्स भी फेंकता है, ऐसे वाले नहीं कि गिरेंगे और फिर फूटेंगे। वॉल्केनिक बॉम्ब्स मतलब क्या होता है, तो जैसे अगर आप समझोगे ना, ये रहे वॉल्केनिक बॉम्ब का जैसे कि एग्जांपल, ठीक है। इस यहाँ पे अगर जैसे आप देखोगे तो ये वॉल्केनो इरप्ट हुआ, अब ये एक तो ये लावा फ्लो करते हुए निकल गया, अब कुछ लावा का जो मटेरियल है ना तो वो मतलब सॉलिड कह, कह सकते हैं कि बॉम्ब्स के शेप में, इस तरह से पत्थर के शेप में वो आग का एक गोला है एक तरह से, वो ऐसा क्या हो जाएगा बाहर की तरफ स्प्लिट हो जाएगा। जैसे आप देखोगे ये स्प्लिट हो रहा है, ये स्प्लिट हो रहा है, तो वो मटेरियल जमीन पे गिर गया। अब जमीन पे गिरने के बाद में क्या बाहर ही ठंडा हो जाएगा, तो वो वॉल्केनिक बॉम्ब कहलाएगा, ठीक है। तो इस तरह के वॉल्केनिक बॉम्ब, ये मत सोचना कभी ऐसा मत रिलेट करना कि बाहर आने के बाद फिर फूटेगा वो, तो वो जो लावा फ्लो के साथ ना निकलते हुए मैग्मा का वो पार्ट जो अलग इंडिविजुअली सेपरेट हो गया, गिर गया बाहर एक बूंद के रूप में, और फिर वो सूख के एक्सट्रूसिव रॉक बन जाता है ऐसी, तो ये वॉल्केनिक बॉम्ब्स कहलाते हैं, ठीक है। वो वॉल्केनिक बॉम्ब्स कहलाएंगे, बड़े-बड़े भी होते हैं वो वॉल्केनिक बॉम्ब्स होते हैं। फिर ऐश एंड डस्ट, अब ऐश एंड डस्ट तो जानते ही है, जैसे अब ये ऐश निकल रही है बहुत ज्यादा वॉल्केनो से, तो काफी समय तक क्या है कि धुआं धुआं कर देता है सब कुछ, ठीक है। Ash and dust and gases such as nitrogen compounds, sulphur compounds and minor amount of chlorine, hydrogen and argon. तो ये सारी बहुत सारी गैसेस भी क्या होती है वॉल्केनिक इरप्शन के टाइम पीरियड में निकलती है। तो जैसे पायरोक्लास्टिक डेब्रीज देख लिया आपने, ऐश एंड गैसेस देख लिए, लावा फ्लो होता है, वॉल्केनिक बॉम्ब्स निकलते हैं, ये सारी चीजें वॉल्केनिक इरप्शन के टाइम पीरियड में निकलती है। तो आई होप अब आपको वॉल्केनो की बहुत सारी जानकारी मिल गई है। वॉल्केनो क्या है कि सरफेस के ऊपर एक जो ओपनिंग रहती है जिसमें से आपको क्या देखने को मिलता है, मैग्मा फ्लो देखने को मिलता है, वो वॉल्केनो हो गया, ठीक है। बचपन से देखते आए उस चीज को आप, तो जिसमें से आपको क्या निकले को देखने को मिलेगा, सिर्फ लावा नहीं निकलता है, गैस भी निकलती है, एशेस भी निकलती है, मॉल्टन रॉक मटेरियल जिसे हम लावा कहते हैं। लावा और मैग्मा में क्या डिफरेंस होता है आपने ये सीख लिया, ठीक है। अब आगे आप क्या पढ़ने वाले हैं, टाइप्स ऑफ Volcanoes, ठीक है। Types of volcano depending on their size, depending on their कह सकते हैं कि स्ट्रक्चर uh, कैसा बनाया उन्होंने, उस हिसाब से हम देखते हैं कि कौन कौन से कैटेगरी में Volcanoes को क्लासीफाई किया जा सकता है। ये सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। अब एक इंपॉर्टेंट चीज सुनते जाओ, Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.